Hi friends, welcome to YE KAISE। This is Md Ishtiyaque and you are watching YE KAISE। दोस्तों ये linear equation in two variables का बाईसवां वीडियो है। इससे पहले इक्कीस वीडियो ऑलरेडी बन चुका है, जिनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे हो तो नीचे लिंक से जाकर उन वीडियोस को देख सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दूरी, समय और चाल पर आधारित एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस का, इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो यहाँ पर हम कुछ फॉर्मूले को सबसे पहले देख लेते हैं जो कि इन क्वेश्चंस को बनाने में यूज होगा। तो पहला फॉर्मूला है दूरी is equal to चाल गुना समय। तो ये जो दूरी बराबर चाल गुना समय होता है, इसको मैं यहाँ पर डेराइव नहीं करूंगा क्योंकि ये आप ऑलरेडी नाइन्थ क्लास के फिजिक्स के रेस्ट एंड मोशन चैप्टर पे डेराइव कर चुके हो, इसलिए मैं यहाँ पर डेराइव नहीं करूंगा। दूसरा फॉर्मूला होता है समय बराबर दूरी बटे चाल। ये कहाँ से आया, इसके लिए यहाँ पर आप इसको ट्रांसपोजिशन कर लोगे तो ये आ जाएगा। क्या किया, समय को यहाँ रहने दिया, चाल को दूसरी तरफ भेज दिया तो आ गया समय बराबर दूरी बटे चाल। और तीसरा फॉर्मूला चाल बराबर दूरी बटे समय। यहाँ पर चाल को इधर रहने दिया और समय का ट्रांसपोजिशन कर दिया तो हो गया दूरी बटे समय। चौथा नंबर कह रहा है धारा के अनुकूल चाल। धारा के अनुकूल के चाल का मतलब हुआ कि जब आप हवा के धारा की दिशा में या फिर पानी की धारा की दिशा में आप गति कर रहे होते हो उस टाइम आपका चाल क्या होगा। तो उस टाइम जो आपका चाल होगा वो होगा तैराक यानी आपका चाल या नाव की चाल भी बोल सकते हैं, प्लस धारा की चाल। धारा की चाल मतलब पानी की चाल या हवा की चाल। सपोज करते हैं इसको समझने के लिए, मान लीजिए आप पानी में तैर रहे हो, ठीक है, और पानी में नदी में तैर रहे हो, ठीक है। नदी में जो पानी गति कर रही है वो मान लेते हैं दो किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से गति कर रहा है, ठीक है। ये हो गया पानी का यानी धारा का गति, ठीक है। और आपका जो पर्सनल गति है वो सपोज करते हैं वो तीन किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। तो तीन किलोमीटर प्रति घंटा ये आपका गति है, मतलब तैराक की गति। या आप किसी नाव पे हो, मान लो नाव तीन किलोमीटर प्रति घंटा से गति कर रहा है तो नाव की गति हो गई तीन किलोमीटर प्रति घंटा, और जो धारा गति कर रहा है वो दो किलोमीटर से कर रहा है। तो ऐसे में एक्चुअल में जो आपका गति होगा धारा की दिशा में वो क्या होगा, तो वो निकालने के लिए आपकी गति यानी तैराक की गति या नाव की गति और धारा की गति ये दोनों जुट जाएगा। क्यों जुटेगा आप इसको समझ सकते हो। देखो आप तीन किलोमीटर प्रति घंटा से अब तो चल ही रहे हो, ये आपका जो गति है ये तब है जब शांत हवा में या शांत जल में आप गति करोगे, लेकिन अब यहाँ पर धारा भी है, ठीक है। तो वो आपको क्या करेगा, आपको पुश करेगा, धक्का मारेगा। तो आपको वो कितना से धक्का मारेगा, उतना से ही धक्का मारेगा जितना उसका एक्चुअल गति होगा। तो उसका अगर एक्चुअल गति दो किलोमीटर प्रति घंटा है तो दो से आपको धक्का मारेगा। आपका तीन किलोमीटर प्रति घंटा पहले से है, दो से वो धक्का मार रहा है, तो कुल मिलाकर आपका जो गति होगा वो पाँच किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। तो ये पाँच कैसे आया, तो ये आया आपका अपना गति और धारा का गति को जोड़ने से। इसलिए धारा के अनुकूल जो चाल होगा या गति जो होगा वो तैराक यानी या नाव की चाल और धारा की चाल होगा। ठीक इसी तरह से इसका ऑपोजिट नंबर पाँच कह रहा है धारा के प्रतिकूल चाल। धारा के प्रतिकूल चाल मीन्स अब नदी में मान लो आप तैर रहे हो, नदी में जो धारा है वो इधर बह रही है और आप इधर गति कर रहे हो, ठीक है। तो ऐसे में जो आपका गति होगा वो क्या होगा। अब सपोज करो शांत जल में आपका गति है तीन किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, और धारा का जो गति है वो है दो किलोमीटर प्रति घंटा।
आप इधर से तीन किलोमीटर प्रति घंटा एक घंटे में तो जाते हो, लेकिन धारा उधर से दो किलोमीटर प्रति घंटा की गति से आ रहा है तो वो क्या करता है, आपको दो किलोमीटर पीछे कर देता है। तो ऐसे में एक्चुअल में आप एक घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल करोगे, तो आप फाइनली बताओगे कि भाई तीन किलोमीटर में आगे गया था और दो किलोमीटर हमको धारा पीछे कर दिया, तो जो फाइनल डिस्टेंस ट्रेवल जो हुआ वो हुआ वन किलोमीटर। तीन किलोमीटर आगे फिर दो किलोमीटर पीछे, तो तीन घटा दो एक, एक किलोमीटर आपने एक्चुअल में डिस्टेंस ट्रेवल किया। तो ये कैसे आया, तो ये जो आया वो आया आपका गति माइनस धारा की गति, तो वही हो जाएगा फॉर्मूला। कह रहा तैराक यानी आपकी गति या नाव की चाल, ठीक है, घटा धारा की चाल। तो ये कुछ फॉर्मूला था जो कि इस वीडियो के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में हेल्प करेगा, इसलिए हमने इनको देखा। चलिए अब देखते हैं इस वीडियोस के कुछ क्वेश्चंस को। क्वेश्चन कह रहा है रितु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल दो घंटे में 4 किलोमीटर तैर सकती है, उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात करें। क्वेश्चन एनसीईआरटी का है, चलिए इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। कह रहा है रितु जो है ये धारा के अनुकूल, मतलब धारा जिस दिशा में गति कर रहा है उसी दिशा में जब रितु गति करती है तो ऐसे में दो घंटे में वो बीस किलोमीटर चल रही है। ये पहला पार्ट है। क्वेश्चन का दूसरा पार्ट कह रहा है कि धारा के प्रतिकूल दो घंटे में चार किलोमीटर तैर सकती है, मतलब जब धारा इस दिशा में गति कर रहा हो और रितु उसके उल्टा दिशा में गति कर रहा हो, ऑपोजिट, तो ऐसे में दो घंटे में वो चार किलोमीटर ही तय करती है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि शांत जल में रितु का चाल एक्चुअल में क्या होता होगा और जो धारा का चाल है वो क्या होता होगा। चलिए कैसे बनाएंगे इसको, हम मान लेंगे, माना कि रितु का जो चाल है वो एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है और धारा का जो चाल है वो वाई किलोमीटर प्रति घंटा है। तो लिखेंगे माना शांत जल में रितु की चाल, ठीक है, तो मान लेते हैं एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब वो एक घंटा में एक्स किलोमीटर चलता है, और धारा का चाल ये मान ली हमने वाई किलोमीटर प्रति घंटा। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पता करेंगे कि धारा के अनुकूल रितु दो घंटे में कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। ऐसे तो हमको क्वेश्चन बोलता है कि बीस किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, लेकिन ये हम खुद से निकालेंगे। और इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको पहले पता करना पड़ेगा कि रितु का चाल धारा के अनुकूल क्या है। तो चलिए लिखेंगे धारा के अनुकूल, धारा के अनुकूल, ठीक है, धारा के अनुकूल में जो रितु का चाल होगा वो क्या होगा, रितु का चाल, ठीक है। तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं जब अनुकूल चाल निकालना होता है तो ऐसे में क्या करते हैं, तैराक के चाल में धारा के चाल को जोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पर तैराक जो है वह रितु है और उसका चाल है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा और धारा जो है वो वाई है, तो वाई किलोमीटर प्रति घंटा को ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा रितु का चाल धारा के अनुकूल, ठीक है। अब क्या है कि हमको अनुकूल इसका चाल मालूम हो चुका है और ये अनुकूल कितने घंटे तक चल रही है, दो घंटे तक, समय मालूम है, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं धारा के अनुकूल समय ये जो है ये है दो घंटा, ठीक है। तो ऐसे में चाल मालूम है, समय मालूम है, तो ऐसे में धारा के अनुकूल ये कितना दूरी तय करेगा दो घंटे में निकल जाएगा, लिखेंगे इसलिए दूरी बराबर, ठीक है, तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुना समय। तो हम चाहे तो हम फॉर्मूला लिख सकते हैं चाल गुना समय, या नहीं तो हम डायरेक्ट इसका मान भी पुट कर सकते हैं। चलिए मान पुट कर लेते हैं अब। तो चाल जो है वह है एक्स प्लस वाई, ठीक है, गुना समय, समय जो है दो घंटा है, ठीक है। तो ये हो गया। आप चाहे तो इसको मल्टीप्लाई कर लें या इसको यही रहने देते हैं, ठीक है, इसको गुना कर देते हैं two into x plus y इतना किलोमीटर, ठीक है। तो ये हो जाएगा धारा के अनुकूल ऋतु द्वारा तय की गई दूरी। अब ये जो दूरी है इतना आया, लेकिन क्वेश्चन बोल रहा है पहले से कि धारा के अनुकूल दो घंटे में वो बीस किलोमीटर दूरी तय किया है, तो इसका मतलब ये दूरी और ये दूरी दोनों आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, प्रश्न बोल रहा है, तो इसलिए लिखेंगे प्रश्न से, ठीक है, प्रश्न से ये दूरी दो घंटे का है और ये दूरी भी दो घंटे, इसलिए दोनों बराबर हो जाएगा, तो हो जाएगा दो इंटू एक्स प्लस वाई बराबर बीस। तो यहाँ से दो का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो हो जाएगा एक्स प्लस वाई बराबर बीस बटे दो, तो हो जाएगा एक्स प्लस वाई बराबर दस। इसको क्या करेंगे, समीकरण एक मान लेंगे। तो हम लोगों ने अनुकूल वाले केस पर काम कर लिया। अब क्या करेंगे, हम प्रतिकूल वाले केस पर काम करेंगे। तो लिखेंगे धारा के प्रतिकूल, धारा के प्रतिकूल, ठीक है। तो धारा के प्रतिकूल सबसे पहले हम ऋतु की चाल निकालेंगे कि वो क्या है, तो क्या होगा देखते हैं। तो ऋतु की चाल, तो हम लोग धारा के प्रतिकूल चाल कैसे निकालते हैं शुरू में देख चुके हैं। क्या करते हैं, जो तैराक होता है उसके चाल में धारा के चाल को घटा देते हैं। तो तैराक जो है यहाँ पर उसका चाल है एक्स किलोमीटर प्रति घंटा और धारा का जो चाल है वाई किलोमीटर प्रति घंटा है। तो एक्स में वाई को घटा देंगे तो ये हो जाएगा प्रतिकूल दिशा में ऋतु की चाल एक्स माइनस वाई किलोमीटर प्रति, प्रति घंटा। और यहाँ पर जो प्रतिकूल दिशा में जो चला वो कितने घंटे तक चला है, दो घंटे तक चला है। तो यहाँ पर भी जो समय है वो है दो घंटा, समय हो गया दो घंटा, ठीक है। तो ऐसे में अब वो कुल कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा तो ये निकाल सकते हैं। तो लिखेंगे दूरी बराबर, तो दूरी बराबर होता है चाल गुना समय। हम यहाँ पर डायरेक्ट मान लिख रहा हूँ, तो दूरी बराबर चाल गुना समय, तो चाल है एक्स माइनस वाई और गुना समय है दो घंटा। इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, ये हो जाएगा दो गुना एक्स, दो एक्स, या फिर मैं इसको केवल आगे कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा two into x minus y इतना किलोमीटर, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि धारा के प्रतिकूल दो घंटे में इतना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है और यहाँ क्वेश्चन बोल रहा है कि धारा के प्रतिकूल वो चार किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है। तो दोनों ही क्या है कि धारा के प्रतिकूल का डिस्टेंस है, इसलिए दोनों आपस में क्या होगा, बराबर हो जाएगा। तो ये मैं नहीं प्रश्न बोल रहा है, इसलिए लिखेंगे फिर प्रश्न से, ठीक है, फिर प्रश्न से, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस है ये है two into x minus y, ठीक है, और बराबर हो जाएगा ये चार किलोमीटर के, तो हो जाएगा चार। इस दो का ट्रांसपोजिशन करेंगे तो हो जाएगा एक्स माइनस वाई बराबर चार बटे दो, तो यहाँ से हो जाएगा एक्स माइनस वाई बराबर दो, ठीक है। इसको हम मान लेते समीकरण दो। अब क्या है कि समीकरण एक में देख रहे हैं एक्स प्लस वाई बराबर दस है और यहाँ पर समीकरण दो में एक्स माइनस वाई बराबर दो है। तो क्या करेंगे, दोनों समीकरण को जोड़ देते हैं। तो ऐसे में क्या हो गया, ये प्लस वाई ये माइनस वाई दोनों कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से एक्स का वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। तो लिखेंगे समीकरण एक जोड़ दो करने पर, ठीक है, तो हो गया क्या, x plus Y बराबर दस और यहाँ है x minus Y बराबर दो। दोनों को हम ऐड कर रहे हैं इसलिए किसी का चिन्ह बदलेगा नहीं, तो ये प्लस रह ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, तो ये प्लस वाई ये माइनस वाई दोनों कैंसिल हो जाएगा, ये एक्स एक्स ये हो जाएगा दो एक्स बराबर ये दस दो ये हो जाएगा बारह, तो यहाँ से एक्स बराबर हो जाएगा बारह भागा दो, तो एक्स बराबर हो जाएगा छः। ठीक है, तो हम x निकाल लिए। अब क्या करेंगे, y का मान निकालना है, तो इसके लिए x का मान समीकरण एक या समीकरण दो कहीं पर भी रख दें, वहाँ से y निकल जाएगा। चलिए लिखते हैं x का मान समीकरण एक में रखने पर, यहाँ लिख देते हैं x का मान समीकरण एक में रखने पर। ठीक है, तो समीकरण एक क्या है, ये है x plus Y बराबर दस, तो x का मान अभी निकालें, x का मान है छः, तो हो जाएगा छः प्लस वाई बराबर दस, तो यहाँ से y बराबर हो जाएगा दस, छः का ट्रांसपोजिशन करेंगे माइनस छः हो जाएगा, तो y बराबर हो गया चार। ठीक है, तो y भी निकल गया चार, x निकल गया छः। अब देखते हैं कि y क्या था, x क्या था। तो x जो था वो ऋतु का चाल था, तो इसका मतलब ऋतु का जो चाल है वो छः किलोमीटर प्रति घंटा है, और y जो था ये धारा का चाल था, तो धारा का चाल निकल गया चार किलोमीटर प्रति घंटा। तो लिख सकते हैं अतः ऋतु का चाल बराबर हो जाएगा छः किलोमीटर प्रति घंटा एवं धारा का चाल बराबर चार किलोमीटर प्रति घंटा। ये हो गया इसका आंसर। ठीक है, तो ये था इसका सॉल्यूशन। कैसा लगा ये वीडियो? अगर ये पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।